नमस्कार कैसे हैं आप लो मैं पंडित नरेंद्रुपाध्या लाइब हिंदुस्तान की जोतिशेकारी करम में आप सबका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं सबसे पहले हम लो 27 नॉमबर 2023 की ग्रहिस्तिति देखते हैं गुरु मेश राशी में चंद्रमाब्रिशव राशी में, शुक्र और ख्यतू, कञ्या राशी में, सुर्य बुद्ध मंगल, वृष्षिक राशी में, शनी कुंभ राशी में, और राहु मीन राशी के बोचर्मी चल रहे हैं राशी फल देखते हैं मेश राशी स्वाधिस्ट भोजन की उपलब्धिता रहेगी कुटुम्बो में विर्धी होगी धन का आवक बढ़ेगा स्वास में सुधार होगा प्रेन संतान थोड़ा मध्यम है बाकी ब्यापारिक द्रश्टि कों से शुब सनकाली जी को प्रणाम करते रहे विश्ट राशी आकरशन के केंद्र बने रहेंगे समाज में सराहे जाएंगे आपका कद बढ़ेगा साकरात्म कुर्जा का संचार होगा स्वास प्रेन ब्यापार बहुत अच्छा रहेगा हरी बस तुपास रखे मन खिन रहेगा सर्दर्द नेत्र पीड़ा भी संभव है स्वास्त मध्यम प्रेम संतान अच्छा ब्यापार भी अच्छा सफेद बस तुपास रखे करक राशी आय में आशातीत बढ़ोतरी शुब समचार की प्राप्ती यात्रा में लाब स्वास्त प्रेम ब्यापार बहुत अच्छा लाल बस तुपास रखे सिंग राशी ब्यापारी कस्तति सुद्रडध होगी पिता का साथ होगा कूट कचरी में विजे मिले गा राजनितिक लाब होगा स्वास्त अच्छा है प्रेम संतान मध्यम है स्वास्त में सुधार होगा, परिशानियां खतम होगी, प्रेम संतान अच्छा होगा, ब्यापार भी अच्छा होगा, सफेद बस्तु पास रखे, तुला राशी, चोच्या पेट लग सकता है, किसी परिशानी में पढ़ सकते हैं, परिस्तिया प्रतिकूल है, स्वास्त मध्य प्रेम संतान ठीक है ब्यापार भी ठीक है काली जी को प्रढ़म करते रहें ब्रश्यक राशी जीवन साथी का भरपूर सहयोग मिलेगा नौकरी चाकरी की इस्तती अच्छी होगी प्रेमी प्रेमिका की मुलाकात होगी स्वास प्रेम ब्यापार बहुत अच्छा बड़े आनदायक जीवन गुजारेंगे रंगेन जीवन गुजारेंगे पीली बस्तु पास रख धनुराशी शत्रो परास्त होंगे उड़व्यान क की प्राप्ति होगी मुजुर्गों का अश्रिवाद मिलेगा स्वास नरम गरम प्रेम संतान थोड़ा दूरी वाला व्यापार अच्छा है लाल वस्तु पास रखे मकराश विद्यार्थियों के लिए अच्छा समय रहेगा प्रेम की इस्थिती अच्छी थोड़ा तू-तू- बहुत एक सुक्स नम्दा में ब्रधी लगजरी आइटम की खरिदारी घर में कुछ उत्सव स्वास्त अच्छा है प्रेम संतान अच्छा है व्यापार भी अच्छा है हरी वस्तु पास रखे में डाश व्यापारी के स्थिती सुद्रण होगी अपनों का साथ होगा भाई-